नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल success2u पर। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करने वाले हैं जो भी हमारे ba 1st year के छात्र हैं जिनको आने वाले दिनों में फर्स्ट सेमेस्टर की परीक्षा देनी है और वो 2022 और 23 के सेशन की परीक्षा दे, देने वाले हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि आपको इस वीडियो से आइडिया लगेगा कि आपकी परीक्षा में किस प्रकार के प्रश्न आएंगे और कहां से पूछे जाएंगे। अगर आप भी फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लिए हैं तो आपके तीन, अ, तो कंपलसरी सब्जेक्ट होंगे, एक दो आपके मेजर हैं और एक कंपलसरी जो होता है आप सभी को आगे जानकारी हो जाएगी फर्स्ट एड एंड हेल्थ वाला, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदी की। आपका पेपर तो हिंदी का होगा, 100% श्योर है, हिंदी तो होगा ही आपका सब्जेक्ट। तो हिंदी में प्रश्न कहाँ से आएंगे, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, आपको कैसे तैयारी करना है, आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम आपको बताने वाले हैं हिंदी के बारे में, ठीक है। पाठ्यक्रम यानी कि सिलेबस, यानी कि कुल मिला के अगर आपको मैं बता दूं एग्जाम्पल के थ्रू, अगर आप सिलेबस के बारे में अच्छे से जानकारी होगी, प्रश्न कहाँ से आएंगे, किस प्रकार के पूछे जाएंगे, अगर ये आपको जानकारी है तो प्रश्न का उत्तर देने में आपको ज़रा से भी समस्या नहीं आएगी और आपको पढ़ने में भी, यानी कि आपको मालूम रहेगा कि हम क्या पढ़ें, सिलेबस तो जानकारी अगर आपको होगी तो आपको पता रहेगा कि कौन से प्रश्न आएंगे, तो वही आप पढ़ेंगे। तो मैं आपको वही बताने वाला हूँ कि कहाँ कहाँ से प्रश्न आएंगे और आपको क्या क्या तैयारी तैयार करना है, ठीक है। एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बताना चाहूँ, जैसे कि आपको मान लीजिए कल आपके मेहमान आने वाले हैं और आपको, अ, चाय बनानी है कल, ठीक है। तो अगर आपको चाय बनानी है, आपके पास कोई सामग्री नहीं है, तो अगर चाय पत्ती, दूध और, अ, चाय पत्ती, दूध, चीनी, ठीक है, ये मटेरियल तो लगता ही कंपलसरी, और बाकी जो भी प्रोडक्ट लगता है वो आपको मालूम ही है, ठीक है। तो उसकी जो अगर आप वो सामान मार्केट से ख़रीदेंगे, ठीक है, दूध, चीनी, चाय पत्ती अगर आप आज ख़रीद लेंगे तो आपके लिए बेटर होगा, क्योंकि जब आप कल मेहमान आएंगे तो आप तुरंत बना के दे देंगे। यदि आप कल बनाने बैठेंगे, मतलब कि कल बनाने बैठें और आपके पास सामग्री नहीं है, तो आप मार्केट लेने जाएंगे, टाइम लगेगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो आप लोग जब आप लेकर आएंगे तब बनाएंगे, तब वो पियेंगे, तो क्या सोचेंगे। तो इसी तरह सेम ऐसे ही जब आप परीक्षा देने जाएंगे, परीक्षा पे एक दो दिन पहले आप तैयारी करेंगे, 4-5 दिन पहले, तो आपको मालूम ही नहीं रहेगा कि हम क्या पढ़ें। अगर यही चीज़ अगर आप पहले से वो चीज़ जानकारी होगी आपको कि हम क्या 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 परीक्षा में आने वाला है और क्या क्या पढ़ लें हम, ठीक है, तो आपके लिए बेटर हो जाएगा। जब आप 2-4 दिन पढ़ेंगे तो आप लोग जो जो सिलेबस में बताया वो पढ़ लेंगे तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी। तो उसी के बारे में आपको बताने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट सेमेस्टर में कहाँ कहाँ से प्रश्न आएंगे। पहला पॉइंट आपको ध्यान देना है, यहाँ पर लिखा है कि भारतीय, देखिए 4 यूनिट में डिवाइड है, 4 यूनिट हम आपको बता-, सॉरी 8 यूनिट में डिवाइड है ये पूरा पूरा सिलेबस। 8 यूनिट से ही संबंधित आपके प्रश्न पूछे जाएंगे परीक्षा में, ठीक है। ये 8 यूनिट आपको तैयार करना है। पहला यूनिट है कि भारतीय ज्ञान परंपरा के अंतर्गत आदिकालीन एवं मध्यकालीन हिंदी काव्य का इतिहास।
इतिहास लेखन की परंपरा एवं विकास, यानी कुल मिला के भारतीय ज्ञान परंपरा के अंतर्गत आदिकालीन और मध्यकालीन हिंदी काव्य के इतिहास के बारे में आपको पढ़ना है। इसमें एक प्रश्न बन सकता है, पहला ध्यान दीजिएगा, भारतीय ज्ञान परंपरा और हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य का काल विभाजन करिए, ऐसा प्रश्न आ सकता है। नामकरण करिए हिंदी साहित्य का, ठीक है, एवं साहित्यिक प्रवृत्तियां लिखिए या विशेषताएं लिखिए, ठीक है। सिद्ध साहित्य, जैन साहित्य, रासो साहित्य, नाथ साहित्य, ओके, और यहाँ पर आपको और भी दिया गया है, और लौकिक साहित्य, और है भक्ति आंदोलन, ओके, क्या है, भक्ति आंदोलन के उदय के सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारण, ठीक है। तो ये सब प्रश्न आएंगे आपके कहाँ से, जो पहला आपको प्रश्न देखने को मिलेगा लघु उत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय का, तीन प्रकार के प्रश्न आएंगे आपकी परीक्षा में, जहाँ पर परीक्षाएं रिटर्न होने वाली, अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय, ठीक है। तो वहाँ पर आपके दो प्रश्न फंसेंगे पक्का, हंड्रेड परसेंट आप लोग याद कर लीजिए अभी से। एक फंसेगा क्वेश्चन कि हिंदी साहित्य का काल विभाजन कीजिए, ठीक है, या फिर प्रश्न हो सकता है कि हिंदी साहित्य का नामकरण करिए एवं उसकी प्र-, जो प्रमुख साहित्य, ठीक है, साहित्यिक प्रवृत्तियां हैं या साहित्य वि-, साहित्यिक विशेषताएं हैं, वो आपको लिखना है। ये प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे ही आएंगे। और आदिकालीन एवं मध्यकालीन के परस बीच में, यानी कि दोनों का इतिहास क्या है वो लिखना है और दोनों के अंतर के बारे में पढ़ लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट, अ, जो, अ, यूनिट है वो क्लियर हो जाएगी। उसके बाद हम बढ़ेंगे सेकेंड यूनिट, ठीक है। तो सेकेंड यूनिट में जो प्रश्न आएंगे आधुनिक कालीन काव्य का इतिहास, इससे जुड़े आएंगे, आधुनिक कालीन से जुड़े आएंगे। तो आधुनिक काल से जुड़ा प्रश्न क्या हो सकता है, भा-, सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, नामकरण एवं प्रवृत्तियां, अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम और सांस्कृतिक पुनर्जागरण, हिंदी नवजागरण, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग एवं छायावाद की प्रवृत्तियां एवं अवदान, उत्तर छायावाद की विविध वैचारिक प्रवृत्तियां, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, समकालीन कविता, प्रमुख साहित्य रचनाएं, ठीक है, अ, साहित्यकार रचनाएं, साहित्यिक विशेषताएं। यानी कि आपके दूसरे यूनिट में आधु-, आधुनिक कालीन से जुड़े प्रश्न आएंगे, जिसमें से आपके प्रश्न परीक्षा में इस प्रकार का हो सकता है, द्विवेदी युग से जुड़ा, द्विवेदी युग का प्रारंभ कब से कब माना जाता है, द्विवेदी युग के प्रमुख जो हमारे साहित्य, जो हमारे लेखक हैं या फिर कवि हैं वो कौन से हैं और उसकी प्रवृत्तियाँ कौन-कौन सी हैं, ठीक है। और परीक्षा में हो सकता है भारतीय युद्ध के बारे में, इसकी प्रमुख विशेषताएं क्या हैं और इसके प्रमुख कवि कौन हैं, इसकी प्रमुख इस का इस युग की प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं, ठीक है। इसी तरह प्रगतिवाद, प्रयोगीवाद, नई कविता, ये सब आपको तैयार करना है, ये आपकी परीक्षा में आएगा, ठीक है। ये बहुत ही टॉप लेवल का आपका जो यूनिट है, इसको तो आपको ज़रूर तैयार करना, सबसे ज़्यादा प्रश्न, अ, इसी में से पूछे जाने वाले हैं सेकेंड यूनिट से, ठीक है। कम से कम पंद्रह से बीस नंबर के प्रश्न आएंगे सेकेंड यूनिट से, ओके। तो ये हो गया, यहाँ यहाँ से प्रश्न आएंगे, आपको तैयार करना है, नोट डाउन कर लीजिएगा या स्क्रीन शॉट भी ले सकते हैं आप।
थर्ड यूनिट में आ जाते हैं। थर्ड यूनिट में आपका ये होगा दोस्तों कि आदिकालीन कवि, आदिकालीन कवि के बारे में आएगा कि विद्यापति, विद्यापति पदावली, ठीक है, संपा आचार्य समा, सॉरी रामलोचन शरण, राधा की वंदना, श्री कृष्ण प्रेम, राधा प्रेम, गोरखनाथ के बारे में आ जाएगा, गोरख बन, ठीक है, बानी, सपा पीताम्रत पड़थवाल, गोरख बानी, ठीक है। तो ये आदिकालीन कवि से जुड़े प्रश्न आएंगे, उनकी जो रचनाएं हैं, ठीक है, उसके बारे में प्रश्न आएंगे। यहाँ पे तो कुछ प्रश्न फंसेंगे लेकिन ज़्यादा नहीं फंसेंगे, लेकिन फिर भी आपको ये तैयार करना है, ठीक है, चाहे पाँच छः नंबर का आएगा आगे ज़रूर, ठीक है। अब यहाँ पर हम बढ़ेंगे फोर्थ नंबर यूनिट की ओर, ठीक है। फोर्थ नंबर यूनिट जो है वो आपकी है भक्तकालीन सगुण कवि की। तो इसमें से जो प्रश्न आएंगे वो आपको ध्यान देना है, सूरदास जी से प्रश्न आएंगे, भक्तिकालीन सगुण कवि से जुड़े प्रश्न आएंगे, यानी कि इस काल के भक्तकालीन जो युग है, इसमें यह काल है, इसके जो सगुण धारा के कवि हैं वो कौन-कौन से हैं और उनकी जो प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं, प्रवृत्तियां कौन सी हैं, इस प्रकार के आएंगे। तो पहला है सूरदास, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, सूरदास की जो भ्रमर गीत रचना है, ठीक है, और वहाँ पर यहाँ पर बताया गया आचार्य रामचंद्र शुक्ल के बारे में, ठीक है, यानी कि कहने का मतलब यह है कि जो भ्रमर गीत है उसका जो सार है वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार इसका कैसा होना चाहिए वो आपको बताना। पद की जो संख्या है ये आपको अपनी उसमें मिलेगी, यानी कि इनके कौन-कौन से पद हैं सीरीज में, ठीक है, क्वेश्चन बैंक आप जब खरीदेंगे तब। गोस्वामी तुलसीदास से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, रामचरितमानस, गोस्वामी तुलसीदास, गीता प्रेस, गोरखपुर अयोध्या कांड, यानी कि ये जो आप लोग जब खरीदेंगे आप क्वेश्चन बैंक, ठीक है, तो उसमें ये सब मिलेगा। तो भक्तिकालीन में आपके जो सगुण कवि धारा के हैं उसमें सूरदास और गोस्वामी तुलसीदास जी से प्रश्न आएंगे, इनको तैयार करना है। और फिफ्थ नंबर यूनिट में आपके जो प्रश्न आने वाले हैं वो आने वाले हैं कबीरदास जी से जुड़ी जुड़े और मलिक मोहम्मद जायसी जी से जुड़े, इसको आपको तैयार करना है, कबीरदास जी से और मलिक मोहम्मद जायसी जी से, ये आपके सिलेबस में है, ठीक है। तो सिलेबस में जो रहेगा वही प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है कि रीतकालीन कवि, रीतकालीन कवि में आपके केशवदास जी से और बिहारी लाल और घनानंद जी से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। रीतकालीन में बिहारी लाल, घनानंद और केशवदास, इनकी प्रमुख रचनाएं कौन सी, इनकी प्रमुख प्रवृत्तियां कौन सी, विशेषताएं कौन सी, कौन कौन सी रचना कब रची है, कब से कब तक आ, मतलब कि इनका जो जीवन काल था वो कब था, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ लेना है, ठीक है। अगली यूनिट जो है वो सेवन नंबर यूनिट है। तो सेवन नंबर यूनिट में आधुनिक कालीन से जुड़े प्रश्न आएंगे, जैसे कि आधुनिक कालीन जो कवि हैं वो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं, जयशंकर प्रसाद जी हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं, ठीक है।
और सुमित्रा नंदन पंत जी हैं, ठीक है, महादेवी वर्मा जी हैं, ठीक है। तो इन सब जो कवि हैं, जो लेखक हैं, ये सब आधुनिक कालीन कवि हैं, ठीक है। तो इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनसे जुड़े प्रश्न फंसेंगे, ठीक है। इनकी कौन सी कौन सी जो प्रमुख रचना है वो आपके कौन से आपके जो पाठ्यक्रम है, आपके जो सिलेबस है उसमें कौन कौन सी ए, मतलब कि इनकी रचनाएं हैं, ठीक है, तो वो आपको तैयार करना है। ओके, बात कर लेते हैं यूनिट नंबर एट की, यानी कि आठ नंबर जो यूनिट है उसमें क्या है। तो आपको यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर दो भागों में डिवाइड किया गया है, पहला आपका आ और बा, ठीक है। तो इस पर आपको मेन फोकस करना है। लिखा है कि आ में है छायादोत्तर कवि और हिंदी साहित्य में शोध, यानी कि छायादोत्तर युग के जो भी कवि हैं उनकी जो मतलब कि जो भी कवि हैं और उनकी जो भी रचनाएं, जो भी उन्होंने कृतियाँ मतलब कि रची हैं, रचनाएं रची हैं, जो आपके सिलेबस में है उनको पढ़ना है, ठीक है। जैसे कि अज्ञेय जी की जो अज्ञेय हैं वो एक लेखक या कवि हैं आप कह सकते हैं, ठीक है। उनकी जो रचना है नदी के द्वीप या फिर या दीप अकेला, कालगी बाजारे की, ठीक है। तो इनसे जुड़े प्रश्न आएंगे, इसको तैयार करना है। मुक्तिबोध एक कवि हैं, एक लेखक हैं, इनकी जो रचना विचार आते हैं ये और है भूल गलती, ये दो रचनाएं हैं, ठीक है, जो कि आपके सिलेबस में है। नागार्जुन अकाल और उसके बाद बादल को घिरते देखा, ये इनकी रचनाएं हैं। धर्मवीर भारती, ठीक है, बी ओ आई का गीत कविता की मौत, ये इनकी रचना है, ठीक है। दूसरा सप्तक संपादक अज्ञेय, धूमिल मोचीराम रोटी और संसद। तो ये है छायादोत्तर कवि और उनकी प्रमुख रचनाएं, उसके बारे में आपको पढ़ना है। और बा नंबर में आपका रखा गया है हिंदी साहित्य में शोध, जो कि है कि शोध का अर्थ, परिभाषा, साहित्य में शोध की प्रविधियां, शोध के अंग और शोध का महत्व क्या है, ठीक है। तो ये आपको पढ़ना है, लेकिन जो इसमें important है वो आ नंबर जो यूनिट है, यानी कि आ नंबर जो यूनिट नंबर एट का जो आ है वो बहुत ही ज़्यादा important है, ठीक है। तो कुल मिला के ये पूरे के पूरे आपके आठ यूनिट हैं, इन्हीं से जुड़े सारे इन्हीं से जुड़े प्रश्न आपकी परीक्षा में सभी प्रश्न इन यहीं से आएंगे, कहीं अलग से प्रश्न आपको नहीं देखने को मिलेंगे। 95% यहीं से आएंगे, 5% कुछ 6% इधर उधर से हो सकते हैं, लेकिन 95% प्रश्न इसी सिलेबस में से आएंगे। ये आपको तैयार करना है इन सभी कवि और उनकी कृतियाँ के बारे में। फिलहाल आप सभी लोगों के समस्त जल्द ही हम क्लासेस लेकर यानी कि क्वेश्चन आंसर की सीरीज भी लेकर आएंगे, उसके लिए थोड़ा वेट करना होगा। अगर आप ये सीरीज, ये जो सिलेबस है प्रत्येक सब्जेक्ट का, हिस्ट्री का, हिंदी का, या फिर आपका सोशोलॉजी है, या फिर जो भी आपके सब्जेक्ट है, अगर आप ये पूरा का पूरा देखना चाह रहे हैं तो वीडियो तो हम ला ही रहे हैं, आप वेबसाइट पे भी जाके हमारे वहाँ पर सिलेबस देख सकते हैं। वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, डब्ल्यू डब्ल्यू और क्वेश्चन पेपर डॉट कॉम नाम है, आप सर्च कर लीजिएगा। और आपको अन्य कौन से सब्जेक्ट पे सिलेबस को लेकर वीडियो चाहिए कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।